जन्पत मुरदबाद में भरत कम्मिनिस्ट पार्टी के कारे करताओं से बर्टी महंगाई को लेकर पद्धाशन कर जिलाधिकारीके माध्यम से एक ग्यापन महा महीम रास्थ पती को शबाए ग्यापन के माद्यम से कमिनिस्ट पार्टी के कारेकरताओं ने अबगत कराया है कि बढ़ती महंगाई ने आम आदमी की कमर तोड़ दी है जिससे आम आदमी का जीना दुबर हो गया है लोगों का रोजगार भी खतम हो गया है और केंदे सरकार किसान मजदूरों को तभा करने पर तुली हुई है ग्यापन के माद्यम से सरकार पर आरोप लगाते वे कहा कि मलावट खोरी जम खोरी ब्रस्ट चार्ट चरम सीमा पर है उत्तपिदेश सरकार जनता का विश्वास खो चुकी है कारेकरताओं की मांगे की बढ़ते महंगाई पर जल्च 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 रोग रोईताश कुमार राजपूत मौमद आलम सलीम राजकुरेशी नेत्रपाल यादब रुवीना खादी लोग मौजूद रहे रोईताश कुमार राजपूत मौमद आलम सलीम राजपूत मौमद आलम सलीम राजपूत मौमद रहे लेकिन सरकार ऐसा ना करके आम आजमी की कमर को तोड़ रही है और आम आजमी इस समय एक तो कोविद 19 था उसको लेकर के रोजगार सब चला गया रोजगार है नहीं मजदूरों को रोजगार मिलनी रहा उनको रोजी रोटी चलाना बहुत मुश्किल पढ़ रहा है रही है इसमें जमाखोरी हो रही है और जमाखोर दुगना मुनाफ़ा ले रहे हैं तेल के दाम दोस्तु तबी हम जिला मुख्याले पर आए हैं महमें राश्टपती जी के नाम ए ग्यापन जिला अदीकारी मोदे को सोपंगे के ततकाल महंगाई पर रोग लगाई जाए रुतर प तो हो दुमें आढ जमाखोरी है